आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपनी यूटूब चैनल RNS Education News में दोस्तों वीडियो में बहुत सारी जानकारी लेकर आगया हूँ सबसे पहली जानकारी LDC भरती का परिक्षा परिणाम और टाइपिंग के बारे में क्या जानकारी है वो देने वाल हूँ इसके अलावा RSM Board की WRDJN भरती इसके अलावा संगनक वेकेंसे से रिलेटर बहुत सारी जानकारी का ये वीडियो शुरू से लेके अंतक देखे है और दोस्तों पटवारी भरती की बारे में लेटेस्ट अपडेट क्या है वो सारी जानकारी इस वीडियो में तो दोस्तों सबसे पहले तो ये First India News समाचार चैनल का ट्वीट देख सकते हैं LDC परिणाम जल्द होगा जारी ठीक है राजिस्तान बेरोजगार एकिकरत मासंग के जो प्रतिनी थी है वो पेन यादा और उनके साथियों ने मुलाकात की RSSB चेर्मेन BL जाटावाद सहब से और LDC परिणाम जारी करने की मांग तो यहाँ पर BL जाटावाद जी ने कहा है कि 26 जनवरी से पहले हम परिणाम जारी कर देंगे पहले दोस्तों यहाँ पर उनने कहा था कि 10 जनवरी से पहले परिणाम आएगा लेकिन अब परिणाम आपका 26 जनवरी से पहले आएगा ठीक ह है उनकी official meeting है और उस पर चर्चा की जाएगी कि कब तक ये परिणाम जारी किया जाए उन्होंने 26 जनवरी कही है लेकिन चार जो जनवरी के जो उनके meeting हारे से बोर्ड की उसके बाद तैह हो पाएगा official announcement से दूस दिन आ सकता है 4 जनवरी को लेकिन इतना तैह है तो एक महा का आपको typing के लिए समय दिया जाएगा और पटवारी भरती के लिए अभी तक वितियस विक्रती नहीं मिली है पटवारी वेकेंसी के लिए बता दे दोस्तो यहाँ पर अभी तक स्विक्रती नहीं मिली है विग्यापन के लिए तो ये पटवारी का था लेटेस्ट अपडेट इसके अलावा चार जनवरी को बोर्ड की मिटिंग के बाद ही तैय होगा वो टाइपिंग के लिए सिर्फ एक मन्तो जिनको लग रहा है कि उनका यहां पर चैन हो जाएगा टेस्ट में तो वो अपनी टाइपिंग स्पीड को और तेज कर लें क्योंकि शिर्फ एक महा का वक्त दिया जाएगा रिजल्ट आने के बाद यानि कि अगर 26 जनवरी से पहले आपका रिजल्ट आता है तो फरवरी महा के अंदर आपकी टाइपिंग कर वाली जाएगी तो ये बड़ा अपडेट है LDC 2018 को ले करके इसके अलावा दोस्तो यहां पर आप देख सकते हैं उपेनी आदवने जो मुलाकात की बियल जाटावत साब से फोटो के माधम से देख सकते हैं उन्होंने गयापन दिया है यहां पर और जो जानकाली उन्होंने दी है दोस्तो यहां पर WRD पटवारी सही तन्य भर्तियां लेब असिस्टेंट पुष्ट आलेख से परिक्षया तित्थी गोसित करने के लिए भी उन्होंने गयापन दिया था और 26 जनवरी से पहले ये होई गया पटवारी भरती का विग्यापन जारी करने के लिए भरती में अभी विभाग से स्विक्रती की फाइल नहीं मिली है पटवारी भरती के मामले में अभी विभाग से स्विक्रती की फाइल अभी नहीं मिली है और WRD जो जैयन में भाग जैयन की भरती है उसकी दो 385 पद आने वाले हैं ठीक है वो 385 पदों की वेकेंसी बहुत जल्द यहां पर RS बोर्ड जारी कर देगा इसके अलावा दोस्तों यहां पर लेब असिस्टेंट 3 फरवरी को प्रस्तावित होना बताया है इसके लाव 10 से लेके 24 फरवरी तक की भी यहां पर जो एक्जाम डेट आ सकती है इसके लिए जिला कलेक्टर मोदे से एक्जाम की पर्मिशन की अनुमती मांगी जारी है RSM बोर की दुआरा 10 से लेके 24 फरवरी तक तो 10 से लेके 24 फरवरी तक भी RSM बोर की जो जिनकी परिक्षाई नहीं हुई है जिन भरतियों की उनकी डेट 10 से लेके 24 फरवरी के बीच में कुछ परिक्षाओं की यहां पर डेट आ सकती है क्योंकि इसके लिए कलेक्टर मोदे स यहाँ पर अनुमती ले रहा है RSM SSB बोर्ड यहाँ पर पुष्ट काले अध्यक्स भरती की परिक्षाती थी एक दो दिन में विभाग द्वारते की जाएगी तो पुष्ट काले अध्यक्स भरती है उसकी भी यहाँ पर exam rate 101-2 दिन के अंदर यहाँ पर जारी कर दी जाएगी स संगनक भरती के जो वेटिंग के मामले में ने कहा है विभाग ने बोर्ड को जोइनिंग नहीं करने वाले अभरतियों के शूची नहीं भेजी है इसलिए बोर्ड के पास संगनक के सम्मदित कोई भी मामला नहीं है संगनक वेटिंग से सम्मदित मामला अभी मूल विभाग के पास ही है यानि कि अभी तक मूल भाग के पास ही मामला है उन्होंने अभी रिपोर्ट नहीं किया RSM बोड को कि इतने अभरतियों ने जोइन किया है इतने अभरतियों ने जोइन नहीं किया जैसे ही वो डेटा RSM SSB बोड के पास जाएगा जितने आप भरती वहाँ पर जोइन नहीं करेंगे उन पर वेटिंग लिस्ट आ जाएगी तो यहाँ था अभी तक संगनक भरती के मामले में वेटिंग का कोई फिलाल चांस नजर नहीं आ रहा तो यह था दोस्तो आज के वीडियो में बहुत ही काम की जानकारी पोष्ट काल अधक्स जो वेकेंसी है उसकी एक्जाम डेट एक से दो दिन के अंदर LDC का रिजल्ट 26 जनवरी से पहले इसके अलावा जैयन की वेकेंसी WRD जैयन 385 पदों पर पटवारी भरती की अभी स्विक्रती नहीं मिली है ठीक है इसके अलावा 10 से लेके 24 फरवरी तेक और एक्जाम डेट RSM बोड की निरधारित की जा सकती है तो यह बहुत सारे बड़ जै भारत